Hello, hi guys, welcome to Vinayak Believers classes. So students, आज एक टॉपिक पारिवारिक आवश्यकताएं, family wants जिसको बोला जाता है, वो मैं आपको करवाऊंगी। आई होप आपको लास्ट के सभी वीडियोस अच्छे लग रहे होंगे, आपको इससे हेल्प भी मिल रहा होगा। सो, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लग रहा है, लाइक share subscribe करना नहीं भूलिएगा, पढ़ते रहिए। So let's start the topic पारिवारिक आवश्यकताएं। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। क्या होती है पारिवारिक आवश्यकताएं? देखिए, अगर सिंपल लैंग्वेज में बोले हम तो जो आवश्यकता होती है वो आविष्कार की जननी होती है। मीन्स कि अगर हमारे कोई भी आवश्यकता है, जब वो होगी तभी हम उसको पाने के लिए कुछ ना कुछ नया खोजेंगे। ठीक है, तो ये होती है आपके पारिवारिक आवश्यकताओं में एक सिंपल लैंग्वेज ये है कि अगर आवश्यकता को हम देखें तो आवश्यकता का महत्वपूर्ण स्थान क्या है। विकास की दृष्टि से आवश्यकता जो है वो बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि हम किसी भी चीज़ का आविष्कार तभी करते हैं जब हमें उसकी आवश्यकता होती है। तो और जब हमें जिस चीज़ की आवश्यकता होती है उसका आविष्कार होता है तो ऑब्वियसली क्या होता है, विकास होता है। सो आवश्यकता का जो है विकास की दृष्टि से महत्वपूर्ण स्थान है और आवश्यकता जो है तभी हम पूरी करते हैं जब हमें उस चीज़ की ज़रूरत महसूस होती है। ठीक है, आवश्यकताएं ही हैं जो हमारी आर्थिक जो प्रगति होती है, आर्थिक प्रगति में भूमिका निभाती है, आर्थिक प्रगति करने के लिए हमें प्रयत्न करने देती है। ठीक है, और इसके अलावा आवश्यकता की बात करें तो सिंपल लैंग्वेज में, आम बोलचाल की भाषा में आवश्यकता, ठीक है, और इच्छा दोनों को एक माना जाता है। हम सिंपल लैंग्वेज में बात करें तो आवश्यकता और इच्छा को बेसिकली क्या माना जाता है, एक बोला जाता है। आवश्यकता भी बोल देते हैं हमारी और इच्छा भी बोल देते हैं, दोनों को समान समझा जाता है, लेकिन इनमें बहुत फ़र्क होता है, जिसको कि आज हम जानेंगे कि आवश्यकता और इच्छा में क्या-क्या फ़र्क होता है। ठीक है, चलिए इसमें देखते हैं। आवश्यकता जो होती है वो होती है इसमें इच्छा सक्रिय एवं प्रभावोत्पादक। जो इच्छा हमारी सक्रिय होती है और जो प्रभावोत्पादक होती है, जो प्रभावी होती है हम पर और जिसको करने के लिए हम सक्रिय रहते हैं, वो होती है आवश्यकता। उस इच्छा को कहते हैं आवश्यकता, उस इच्छा को कहते हैं जिसकी संतुष्टि के लिए सामर्थ्य एवं तत्परता। ये वर्ड्स आप ध्यान रखिएगा। आवश्यकता उस इच्छा को कहते हैं जिसकी संतुष्टि, मीन्स कि जिसकी संतुष्टि, जिसको पाने के लिए हम सामर्थ्य स्थापित करते हैं अपने अंदर, हमारे अंदर तत्परता होती है, दोनों की उपस्थिति अनिवार्य है।
तथा जिसकी संतुष्टि के लिए मनुष्य क्या करता है, प्रयत्न करता है। मान लीजिए हमारी कोई आवश्यकता है, वो आवश्यकता जो है वो क्या होती है, वो अगर उसके अंदर प्रभाव है, अगर उसके अंदर सक्रियता है, अगर उस आवश्यकता को पूरा करने के लिए हम सक्रिय हैं, प्रभावी हैं, तब तो वो क्या होगी, हमारे अंदर तत्परता है, तब तो वो क्या होगी, आवश्यकता, ठीक है। और उसको पाने के लिए अगर हम प्रयत्न करते हैं तो वो होती है आपके आवश्यकता। क्योंकि इसमें देखिए ये आपको ध्यान रखना है कि आवश्यकता जो है सक्रिय और प्रभावोत्पादक, ये दोनों चीज़ें होती हैं, ये होती है आवश्यकता। जब इच्छा के अंदर सक्रियता आ जाती है और प्रभाव आ जाता है। उसके अलावा इसके अंदर है आवश्यकता जो है उसके लिए तीन बातें होना आवश्यक है। आवश्यकता के लिए तीन बातें कौन सी होना आवश्यक है, जिसमें आपके आ जाता है फर्स्ट, किसी वस्तु की इच्छा होना। आवश्यक, कोई भी आवश्यकता हमारी कब बनती है, जब हमारी उस वस्तु की इच्छा होती है, ठीक है। किसी भी वस्तु को पाने की इच्छा होती है, वो क्या होती है, अगर हम उसके लिए सक्रिय होते हैं, उसके लिए हम प्रभावी होते हैं, तब वो हमारी आवश्यकता बन जाती है। सो सिंपल बात क्या है, किसी वस्तु की इच्छा होना। <clears throat> ओके, नेक्स्ट आता है इच्छा को संतुष्ट करने की सामर्थ्य। आपकी कोई भी इच्छा है उसको पूरा करना है, उसकी संतुष्टि पानी है, उसके लिए क्या होना चाहिए, सामर्थ्य होना चाहिए। सामर्थ्य किस किस तरह का, आपके पास पर्याप्त धन होना चाहिए। मीन्स कि आपके पास उस इच्छा को पूरा करने के लिए, उस आवश्यकता को पूरा करने के लिए साधन होना चाहिए। और कौन सा साधन होना चाहिए, वो है धन, ठीक है, पर्याप्त धन। आपकी इच्छा है लेकिन आपके पास धन नहीं है तो आपकी वो आवश्यकता कैसे पूरी होगी, फिर वो आवश्यकता नहीं रहती, ठीक है, फिर वो आवश्यकता नहीं रहती, वो सिर्फ तब क्या रह जाती है, सिर्फ इच्छा रह जाती है। उसके अलावा आवश्यकता को पूरा करने के लिए, आवश्यकता की संतुष्टि के लिए व्यय की तत्परता, आपके अंदर उस चीज़ को पाने के लिए खर्च करने की तत्परता भी होनी चाहिए। अभी मैं इन तीनों चीज़ों को कैसे समझाती हूँ ये आप देखिएगा। देखिए, वस्तु पाने की, किसी वस्तु को पाने की इच्छा होना मतलब क्या है कि एक व्यक्ति है जिसको अपना मकान बनाना है, निर्धन व्यक्ति है, मकान बनाना है, लेकिन उसके पास पर्याप्त धन नहीं है मकान बनाने के लिए, तो वो उसकी जो है वो क्या है, उसकी प्रभावहीन आपके उसकी इच्छा, वो आपकी होगी प्रभावहीन इच्छा माना जाता है उसको। और अगर किसी व्यक्ति के पास पर्याप्त धन है, ठीक है, इसी के साथ देखिए, अगर किसी व्यक्ति के पास धन की पर्याप्त मात्रा है, ठीक है, और वह कोई भी, जैसे मान लीजिए उसके पास पचास रुपये है किसी बालक के पास, उसको पुस्तक खरीदनी है, ठीक है, अभी वो क्या करेगा, उस बालक ने पैसे दिए और दुकानदार को पुस्तक ले ली। पुस्तक क्या थी उसकी? पुस्तक उसकी क्या बन गई? आवश्यकता बन गई और उसने पर्याप्त धन देकर वो पुस्तक खरीद ली। तो उस बच्चे के अंदर क्या थी? अपनी आवश्यकता को पूरा करने की लालसा थी, इच्छा थी, उसके पास साधन भी था और व्यय करने की तत्परता भी थी। तो इट मीन्स जो उसकी इच्छा थी वो आवश्यकता में बदल गई, क्योंकि उसने इन तीनों बातों को ध्यान में रखा। क्या तीनों बातों को ध्यान में रखा? फर्स्ट, वस्तु की इच्छा हुई। इच्छा क्या थी? बुक पाना। उसके अलावा उसके पास धन भी था और उसके अंदर व्यय करने की तत्परता भी थी। और ठीक इसी तरह से अगर कोई व्यक्ति है, मान लीजिए कोई डॉक्टर है, ठीक है, उसको, उसके पास धन है, उसको, उसकी इच्छा है कार खरीदने की, ठीक है, लेकिन उसके अंदर व्यय करने की तत्परता नहीं है, मतलब कि पैसा लगाने की इच्छा नहीं है, वो पैसा लगाना नहीं चाहता, वो कंजूस टाइप का है या धन खर्च करने की उसकी मंशा नहीं है, तो वो क्या होती है? वो होती है उसकी धन की तत्परता भी, धन के साथ क्या होना चाहिए, तत्परता भी जरूरी है। अगर आपको कोई चीज़ खरीदनी है तो आपके उसके अंदर धन को व्यय करने की इच्छा भी होनी चाहिए। तो वो जो उसकी जो कार की इच्छा थी वो उसकी इच्छा ही रह गई, आवश्यकता नहीं बन पाई। तो वो क्या हो गई, उसकी प्रभावहीन तत्परता। तो ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा कि इस, इसके अंदर इच्छा भी प्रभावशाली होनी चाहिए और तभी वो आवश्यकता बनती है, और आपके पास साधन भी होना चाहिए किसी अपनी इच्छा को पूरा करने के लिए, उसको आवश्यकता में कन्वर्ट करने के लिए, ठीक है। तो ये तीन बातें होना ज़रूरी है। उसके अलावा देखिए इच्छा, बेसिकली इच्छा क्या है, डिज़ायर जिसको बोला जाता है, इसमें प्रभावहीन व निष्क्रिय इच्छा जो होती है, एक तो प्रभावहीन होती है, दूसरा क्या होती है, निष्क्रिय होती है। इच्छा जो होती है हमारे अंदर रह जाती है, क्योंकि यह ना तो सक्रिय होती है ना ही प्रभावहीन होती है। अगर ये प्रभावशाली हो जाए और ये सक्रिय हो जाए तब ये क्या बन जाती है, आवश्यकता। ये आप डिफरेंस ध्यान रखिएगा, ठीक है। अगर इसके अंदर प्रभावहीन है अगर ये और निष्क्रिय है तब ये क्या है, इच्छा। <clears throat> देखिए इसमें क्या कहता है, किसी वस्तु के प्रति लालसा को इच्छा बोलते हैं। मीन्स कि हमें कोई वस्तु पानी है, उस वस्तु को पाने के लिए हमारे पास क्या होना चाहिए, आपकी इच्छा होनी चाहिए, संतु धन होना चाहिए आपके पास पर्याप्त सामर्थ्य मीन्स धन होना चाहिए, आपके अंदर उस धन को व्यय करने की तत्परता होनी चाहिए। अगर वो नहीं है, ठीक है, विलिंगनेस जिसको बोला जाता है, तत्परता होनी चाहिए। अगर वो नहीं है तो आपकी वो इच्छा इच्छा ही रह जाएगी, आवश्यकता नहीं बनेगी।
इसी, इसके लिए साधन एवं तत्परता का होना अनिवार्य नहीं है। आपकी इच्छा है किसी चीज़ को पाने की, आपके अंदर लालसा है, लेकिन इसके लिए आपको साधन की ज़रूरत नहीं है, तत्परता की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर ये दोनों चीज़ें इच्छा के अंदर आ जाएंगी तब वो इच्छा क्या बन जाएगी, आपकी आवश्यकता बन जाएगी। ठीक है, ये आप ध्यान रखिएगा, बिल्कुल डिफरेंस इसमें जो भी है। ठीक है, इच्छा तो प्रभावहीन है, निष्क्रिय है, और आवश्यकता क्या है, प्रभावशाली है और सक्रिय है। ठीक है, और आपके इच्छा में साधन में तत्परता अनिवार्य नहीं है और आपकी आवश्यकता में साधन और तत्परता का होना अनिवार्य है। ठीक है, ये डिफरेंस है, ध्यान रखिएगा। चलिए उसके अलावा हम देखते हैं आवश्यकता को प्रभावित करने वाले कौन-कौन से कारक होते हैं। बिल्कुल देखिए, भौतिक वातावरण आवश्यकता को कौन-कौन सी चीज़ें प्रभावित करते हैं। भौतिक वातावरण कौन सा होता है, हमारे आसपास का वातावरण जहां हम निवास करते हैं। देखिए आवश्यकता में क्या आ जाएगा, गर्म देश में जो लोग रहते हैं उनको ऊनी वस्त्रों की आवश्यकता पड़ती है। इसी के ऑपोजिट अगर ठंडे देश में रहने वाले लोग हैं तो उनको उतनी ज़्यादा वूलन की आवश्यकता नहीं पड़ेगी जितना कि गर्म देश में रहने वालों को पड़ेगी। तो उन ऊनी कपड़ों की या वूलन की आवश्यकता किन लोगों को ज़्यादा है, जो गर्म देश में लोग रहते हैं। सो ये क्या हो गई, उनकी आवश्यकता हो गई। सो ये आप छोटी-छोटी चीज़ें ध्यान रखिएगा। उसके अलावा प्रभाव, प्रभावित कौन से कारक करते हैं, आर्थिक कारक करते हैं। आर्थिक कारक का मतलब है कि अगर आपकी किसी चीज़ को पाने की इच्छा है, ठीक है, लेकिन आपके पास पर्याप्त धन नहीं है, तो आपकी वो इच्छा पूरी नहीं होगी, वो आवश्यकता में नहीं बदलेगी। इस आवश्यकता को ये चीज़ें भी प्रभावित करती हैं। धार्मिक एवं नैतिक कारक, धार्मिक एवं नैतिक कारक में आपके क्या आ जाता है, इसमें आपके आ जाता है जो व्यक्ति धार्मिक होता है, जिसमें नैतिकता ज़्यादा होती है, वो व्यक्ति जो होते हैं उनमें संतुष्टि भी ज़्यादा होती है, वो व्यक्ति संतोष, संतोषी प्रकृति के होते हैं। और जो व्यक्ति संतोषी प्रकृति के होते हैं उनकी आवश्यकताएं क्या होती हैं, कम होती हैं, उनकी इच्छाएं क्या होती हैं, कम होती हैं। तो ये चीज़ प्रभावित करती है। सामाजिक कारक, सामाजिक कारक के अंदर देखिए, इसमें जो है समाज के रीति रिवाज नियमों का पालन करना आवश्यक होता है व्यक्ति के लिए। ठीक है, जैसे कि किसी की मृत्यु हो जाती है तो उस पर मृत्यु भोज देना, क्योंकि ये समाज के बने हुए जो रीति रिवाज हैं उनको या जो भी नियम बने हुए हैं उनको, उनका पालन करना ज़रूरी होता है। ठीक है, नेक्स्ट आ जाता है हमारे आपके आदत व स्वभाव। आदत व स्वभाव से मतलब क्या है, आवश्यकताएं जो होती हैं काफ़ी हद तक क्या करती हैं, हमारी आदत और स्वभाव से भी प्रभावित होती हैं। क्योंकि यदि किसी व्यक्ति को चाय, कॉफ़ी, बीड़ी या इस तरह की चीज़ों की आदत है, तो वो व्यक्ति की आवश्यकता बन जाती है, ठीक है। सो ये चीज़ें उनकी आवश्यकताएं बन जाती है, ना चाहते हुए भी उनको इन चीज़ों की आवश्यकता होती है और उनको पूरा करना पड़ता है, ठीक है। ये होता है आदत व स्वभाव, क्योंकि धीरे धीरे कोई भी चीज़ है अगर हम उनको अपनी डेली की लाइफ में लेकर आते हैं तो वो आदत बन जाती है, हमारे स्वभाव में आ जाती है। जब कोई भी चीज़ हमारी आदत बन जाती है या हमारे स्वभाव में आ जाती है तब वो हमारी क्या बन जाती है, आवश्यकता बन जाती है, उसकी नीड हमें पड़ती है, ठीक है। तो ये चीज़ें भी प्रभावित करती हैं। रीति रिवाज, रीति रिवाज की अगर बात करें तो देखिए मनुष्य क्या है, एक सामाजिक प्राणी है। सामाजिक प्राणी होने के नाते, ठीक है, सामाजिक प्राणी होने के नाते व्यक्ति को रीति रिवाज निभाने पड़ते हैं। जैसे कि वही सेम बात है, मृत्यु भोज देना पड़ता है समाज में रहते हुए, ठीक है, समाज के नियमों को निभाना पड़ता है। और जब ये करना पड़ता है तो व्यक्ति की ये क्या बन जाती है, आवश्यकता बन जाती है। ये कार्य जो है ये करना ही पड़ता है समाज में रहते हुए। उसके अलावा आता है दिखावे की इच्छा। कुछ व्यक्तियों में क्या होती है, दिखावे की इच्छा होती है। जब व्यक्तियों में दिखावे की इच्छा होती है तो वो एक कंपटीशन का कारण भी होती है, जिसकी वजह से वो क्या बन जाती है, दिखावे की जो इच्छा होती है वो उनकी आवश्यकता बन जाती है। कुछ लोगों को होता है ना डिज़ायर टू शो ऑफ करना, तो वो हो जाता है। जैसे एक अर्थशास्त्री थे वॉबलिन, उन्होंने क्या बोला था, उन्होंने बोला था दिखावे की इच्छा के लिए एक डेफिनेशन दी है कि दिखावे की इच्छा आवश्यकता वास्तव में कोई आवश्यकता नहीं होती। मीन्स कि जो काम आप दिखावे के लिए करना चाहते हैं, जो काम आपको, आपको कोई ऐसी चीज़ लेनी है जो आपकी आवश्यकता नहीं है, इच्छा नहीं है, लेकिन आपको सिर्फ दिखावा करना है उस चीज़ का, तो वो क्या होता है आपके, आप सिर्फ उसको उपयोग करना चाहते हैं, उसको यूज़ करना चाहते हैं, तो वो आपके स्पष्ट उपभोग बोला जाता है। उस, उसको क्या बोला जाता है, स्पष्ट उपभोग बोला जाता है। सो ये जो चीज़ है ये बात एक ध्यान रखने वाली है। दिखावे की जो इच्छा होती है उसको सिर्फ दिखावे के लिए अपनी आवश्यकता बना लेना स्पष्ट उपभोग कहलाता है, ठीक है। उसके अलावा आ जाता है फैशन। बिल्कुल ठीक बात है, फैशन बदलते फैशन के साथ साथ आपको भी चेंजेस लाने पड़ते हैं अपनी लाइफ में, बदलते फैशन के साथ साथ, क्योंकि फैशन एक ऐसी चीज़ है जो आए दिन बदलता रहता है, सो उसके अनुसार चलना पड़ता है। सो फैशन की कई नई जो होती हैं, फैशन के साथ साथ हमारी जो आवश्यकताएं हैं वो भी उत्पन्न हो जाती हैं। सो ये है फैशन जो प्रभावित करता है। अनुकरण की इच्छा से प्रेरित आवश्यकताएं।
ठीक है, मतलब इसका मतलब ये होता है कि अनुकरण से जो प्रेरित इच्छाएँ होती हैं, मीन्स कि एक दूसरे को देख कर जो इच्छाएँ जागृत होती हैं, और अनुकरण की जो इच्छा होती है ये हमारी जन्मजात प्रवृत्ति होती है, ये ध्यान रखिएगा, ये हमारी जन्मजात प्रवृत्ति के अंतर्गत आता है। ठीक है, इसके लिए देखिए इसमें आपके ये इसमें थोड़ा व्यक्ति विशेष का जो है उसमें थोड़ा बहुत अंतर हो सकता है, लेकिन अनुकरण हर इंसान करता है। जैसे अच्छी बातों का अनुसरण करना, अनुकरण करना कोई बुरी बात नहीं है, अच्छी बात है। जैसे किसी को देखकर आप पौष्टिक व संतुलित भोजन लेना शुरू कर देते हैं, है ना, समय के पाबंदी करते हैं, घर की सजावट संबंधी विचारों का अनुकरण करते हैं, तो ये सब चीज़ें जो होती हैं ये भी आपकी आवश्यकताओं को प्रभावित करती हैं, क्योंकि अनुकरण की जो इच्छा होती है ये प्रतिस्पर्धा को जन्म देती है, जिससे आवश्यकताएं भी जन्म लेती हैं। ठीक है, उसके अलावा आप क्या जाता है इसमें नेक्स्ट, उत्पादकों द्वारा निर्मित आवश्यकताएं। उत्पादकों द्वारा निर्मित आवश्यकताओं के अंतर्गत क्या आ जाता है आपके इसमें, देखिए एडवर्टाइज के माध्यम से, एडवर्टाइजमेंट जो होता है उसके माध्यम से रोज जो मैन्युफैक्चरर्स होते हैं वो क्या करते हैं, ऐड करते हैं अपनी चीज़ों की, नई नई चीज़ों की ऐड करते हैं और जनता को, लोगों को उस चीज़ की आवश्यकता महसूस करवाते हैं, जिसकी वजह से लोगों को वो आवश्यकता महसूस होनी शुरू हो जाती है। जैसे कुछ ना कुछ नया आता रहता है, जैसे washing machine, mixer, juicer, grinder, अच्छी से अच्छी कंपनी के जो होते हैं वो ऐड करते रहते हैं। समय शक्ति बचाने वाले ये जो उपकरण होते हैं, पहले के टाइम में ये आवश्यकता नहीं थी, लेकिन आज के टाइम में एडवर्टाइजमेंट की वजह से, ठीक है, ये ज़रूरतें बन गई हैं लोगों की, आवश्यकताएं बन गई हैं। सो इसी तरह से ये धीरे-धीरे इनको ऐड के माध्यम से जो मैन्युफैक्चरर्स होते हैं वो महसूस करवाते हैं लोगों को कि ये आपकी ज़रूरत की चीज़ है, ये आपकी आवश्यकता है। ठीक है, सो ये चीज़ें भी प्रभावित करती हैं। नेक्स्ट आ रहा है हमें आपके आवश्यकताओं का वर्गीकरण करना है। आवश्यकताओं के वर्गीकरण में देखिए पहला आ जाता है अनिवार्य आवश्यकताएं। इसमें हमारी तीन तरह की आवश्यकताओं को क्लासिफाइड किया गया है। एक आता है आपके जो नेसेसरीज wants होती हैं, जिसको बोलते हैं अनिवार्य आवश्यकताएं। दूसरा आ जाता है आपके आरामदायक आवश्यकताएं, जिस, जिसको बोलते हैं कंफर्टेबल wants. और इसमें थर्ड आ जाता है आपके सुरक्षात्मक या विलासात्मक आवश्यकताएं, जिसको बोलते हैं आपके लग्जरियस wants. इसमें देखते हैं हम क्या आता है। अनिवार्य आवश्यकताओं में तीन चीज़ें बताई गई हैं, जिसमें पहले जीवन रक्षक। जीवन रक्षक में एक सिंपल सी बात समझ लीजिए, जो जीवित रहने के लिए चीज़ों की ज़रूरत होती है वो हमारी आवश्यकताएं हैं, जिनकी संतुष्टि किए बगैर जीवित रहना आवश्यक, जीवित रहना मुश्किल है। ठीक है, जीवन रक्षक आवश्यकता अनिवार्य आवश्यकता हमारी क्या हो जाती है, जिसकी अनिवार्यता ज़रूरी होती है, ठीक है, जो कंपलसरी हो जाती है हमारे लिए उसको बोला जाता है, ठीक है, अनिवार्य आवश्यकता जो हमारी ज़रूरत है। और उन आवश्यकताओं के अंदर जैसे भोजन, जल, हवा, पानी, ठीक है, आवास, वस्त्र, ये सब चीज़ें आ जाती हैं। और इसमें अगर ये ना हो हमारे पास तो हमारा जीवन जीना मुश्किल हो जाता है। सो इसमें जैसे जीवन रक्षक आवश्यकताओं के अंदर वही, इनके बिना हम जीवित नहीं रह सकते, भोजन है और पानी है और इस आपके हवा है, इसके बिना हम जीवित नहीं रह सकते। गर्मी और बरसात से बचाने के लिए जो हमारे वस्त्र की ज़रूरत पड़ती है, आवास की ज़रूरत पड़ती है, सो ये जीवन रक्षक में आ जाता है जो हमारे जीवन की रक्षा करते हैं। कुशलता या निपुणता रक्षक। कुशलता या निपुणता रक्षक में क्या होता है, जिसकी संतुष्टि किए बिना व्यक्ति जीवित तो रह सकता है, लेकिन उसकी कार्यक्षमता में, उसके स्वास्थ्य में गिरावट आ जाती है, ठीक है। इसकी पूर्ति के बिना, संतुष्टि संतुष्टि किए बिना व्यक्ति जीवित तो रह, इसके बिना तो जीवित नहीं रह सकता, जीवन रक्षक के बिना अगर नहीं मिलेगा हमें तो। अगर लेकिन ये जो कुशलता या निपुणता रक्षक जो हमारी आवश्यकताएं हैं, अनिवार्य आवश्यकताएं, ये आपके इसके अंदर हम जीवित तो रह सकते हैं इनकी संतुष्टि के बिना, लेकिन इसमें कार्यक्षमता में, स्वास्थ्य में भारी गिरावट आ जाती है। वो कैसे? अगर संतुलित और पौष्टिक भोजन ना मिले, अगर हम शरीर, हम खाना तो खा रहे हैं लेकिन हम संतुलित नहीं खा रहे हैं, पौष्टिक भोजन नहीं ले रहे हैं, तो इससे क्या होगा, हमारी सिर्फ, हमारा सिर्फ इससे पेट भर रहा है, हम जीवित रह रहे हैं, लेकिन हमारी जो इस कार्यक्षमता है, हमारा स्वास्थ्य है जो वो धीरे धीरे क्या होता जा रहा है, गिरता जा रहा है, ठीक है। तो ये होता है निपुणता रक्षक आवश्यकताएं, जिसके अंदर आपको किन किन चीज़ों की ज़रूरत होती है। आपको इसके अंदर ज़रूरत होती है आपके साफ और हवादार मकान की, पौष्टिक एवं संतुलित भोजन की, अगर आपको अच्छा स्वास्थ्य रखना है, कार्यक्षमता को बढ़ाना है। और समटाइम्स क्या होता है, आपके जलवायु जो है, प्राकृतिक संसाधन, समय और आपके विभिन्नता और व्यापार की विभिन्नता के कारण क्या हो जाता है, जो निपुणता रक्षक आवश्यकताएं जो थी वो आपके बदल भी जाती हैं, जैसे कि अच्छा खाना मिलना, संतुलित पौष्टिक भोजन लेना। क्योंकि एक सिंपल सी बात है कि जैसे जैसे आपकी आय में वृद्धि होती है, आपका जलवायु चेंज होता है, आपका वातावरण चेंज होता है, आपका व्यवसाय चेंज होता है, सो उसके अनुसार आपकी जो ये चीज़ आवश्यकताएं हैं ये जो है वो संतुष्टि हो जाती है इनकी पूरी तरह से। सो इसके अंदर क्या हो जाता है, पौष्टिक एवं संतुलित भोजन, न्यूनतम से थोड़े अधिक वस्त्र मिलना, वस्त्रों को कम से कम जो बच्चों को, सॉरी, बच्चों को कम से कम पिता के बराबर शिक्षा की सुविधा मिल जाना, चिकित्सा की उचित व्यवस्था हो जाती है, आमोद प्रमोद की व्यवस्था मीन्स की मनोरंजन का हो जाता है व्यवस्था, साफ और हवादार कमरे मिलना शुरू हो जाते हैं। सो ये जो चीज़ें होती है कुशलता एवं निपुणता रक्षक में आ जाता है। नेक्स्ट आता है आपके इसमें प्रतिष्ठा रक्षक। प्रतिष्ठा रक्षक का सिंपल सी बात ये है कि यहाँ प्रेस्टीज की बात हो रही है, सोशल प्रेस्टीज, को बचाने के लिए जिन आवश्यकताओं की पूर्ति की जाती है। जैसे कि समाज के अंदर आपके घर में मेहमान आ रहे हैं, उनका अच्छे से स्वागत करना, ये क्या है? सोशल प्रेस्टीज के लिए हम करते हैं, ताकि कोई ये ना कहे कि मेहमानों का स्वागत नहीं किया, मेहमानों की अच्छी से देखभाल नहीं की। और आपके जो भी त्यौहार होते हैं, है ना, कोई भी आपके शादी है, विवाह है, मुंडन है, किसी का बर्थडे मनाना है, तो ये सब जो चीज़ें होती हैं इन पर भोज कराना, गेस्ट्स को बुलाना, इनवाइट करना, ये सब चीज़ें किस में आ जाती हैं? आपके सोशल प्रेस्टीज के अंदर आ जाता है। प्रतिष्ठा रक्षक जो होता है, प्रेस्टीज सेविंग नेसेसरी wants जिसको बोला जाता है, जिसमें हम अपनी प्रेस्टीज को की रक्षा करते हैं सोशल के सोसाइटी के अंदर। सो ये सब चीज़ें उसके अंदर आ जाती हैं। मीन्स कि मनुष्य अपनी प्रतिष्ठा को बनाए रखने के लिए क्या करता है, जो आपकी प्रतिष्ठा रक्षक अनिवार्य आवश्यकताएं हैं उनको पूरा करता है, ठीक है। सो ये उनकी एक आवश्यकता बन जाती है। बिल्कुल ये सभी के लिए आवश्यकता है, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं आरामदायक आवश्यकताएं। आरामदायक आवश्यकताओं के अंदर क्या आ जाता है? सेकंड जो आ रहा है हमारे आरामदायक आवश्यकताओं के अंदर आता है वो आवश्यकताएं जो हमें आराम का एहसास करवाती हैं, जिसमें जिसकी पूर्ति से मनुष्य को क्या मिलता है? आराम मिलता है, ठीक है। ऐसी आवश्यकताएं जिसको पूरा करने से मनुष्य को आराम मिलता है और क्या होता है, उसकी कार्यकुशलता में भी वृद्धि हो जाती है, कार्यकुशलता में भी वृद्धि हो जाती है, ठीक है। आरामदायक आवश्यकता कहलाती है। इसके अंदर जब अनिवार्य आवश्यकता की पूर्ति हो जाती है, आरामदायक आवश्यकता की पूर्ति हो जाती है, तब व्यक्ति जो होता है उसका ध्यान आरामदायक आवश्यकताओं की पूर्ति में लगना शुरू हो जाता है। पहले अनिवार्य आवश्यकताएं पूरी होती हैं, फिर क्या होती है, आरामदायक आवश्यकताओं की पूर्ति होती है, जिसमें जैसे कि गर्मी के मौसम के लिए पंखा है, कूलर है, ठीक है, ऐसी चीज़ें मिल जाना मतलब आरामदायक है ये। उसके अलावा व्यक्ति को ये सब चीज़ें जो अगर मिल जाती हैं तो व्यक्ति को क्या होता है, आराम और सुख पहुंचाती हैं, कार्यक्षमता में भी वृद्धि हो जाती है, रहन सहन के स्तर भी उत्तम हो जाता है। उसके अलावा मन प्रसन्न व आनंदचित रहता है। बिल्कुल ऐसी हमारी आवश्यकता जिससे हमें आराम मिलता हो, वो सब चीज़ें मिल जाएं तो ऑब्वियसली संतुष्टि होगी, खुशी होती है, मन अच्छा रहता है, हमारा जो लिविंग स्टैंडर्ड है वो भी ऊंचा बनता है, कार्यक्षमता में भी वृद्धि हो जाती है, ठीक है। तो ये इसके अंदर आ जाता है। नेक्स्ट आता है आपकी सुरक्षात्मक व विलासात्मक आवश्यकताएं। सुरक्षात्मक व विलासात्मक आवश्यकताओं के अंदर जिसको हम बोलते हैं बेसिकली लग्जरियस wants, ठीक है।
लग्जरियस wants बोला जाता है जिसको। इस श्रेणी के अंतर्गत वस्तुएं कौन सी आ जाती हैं जिसमें हमारी कार्यक्षमता में वृद्धि नहीं होती, क्योंकि हमें लग्जरियस यानी विलासात्मक आवश्यकताओं की आदत पड़ जाती है। जैसे कि आ, कुछ लोग ऐसे होते हैं ना जो एसी के बिना नहीं रह सकते। एसी क्या है? एक लग्जरियस लाइफ का पार्ट है, आवश्यकता जिसको लोग बना लेते हैं। जैसे आलीशान बंगला है, महंगी कार है जिसके बिना वो, ये एक लग्जरियस संबंधी आवश्यकताओं के अंदर आ जाता है। ठीक है, इससे कार्यक्षमता का ह्रास होता है, बिल्कुल होता है, कार्यक्षमता की में वृद्धि नहीं रहती है। इससे आपको सुख की अनुभूति हो सकती है, आनंद मिल सकता है, लेकिन धीरे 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 इसमें आपकी कार्यक्षमता में क्या होती है, कमी होती चली जाती है। ठीक है, इसके अलावा इसमें सुरक्षात्मक में विलासात्मक आवश्यकताओं में अगर व्यक्ति की ये आवश्यकता पूरी ना हो तो इससे व्यक्ति की कार्यक्षमता में कमी नहीं आएगी, लेकिन थोड़ा दुख दुख होता है कि आवश्यकता पूरी नहीं हुई। लेकिन अगर ये आवश्यकताएं पूरी हो जाती हैं, ठीक है, तब क्या होता है, उसकी कार्यक्षमता में कमी ला देता है। ये लग्जरियस जो wants होती हैं ये व्यक्ति की कार्यक्षमता में कमी ला देता है। इसमें तीन चीज़ें आती हैं, हानिकारक, हानि रहित और सुरक्षात्मक। नाम से समझ में आ रहा होगा, हानि कारक। हानिकारक का मतलब ये है कि इसमें जैसे वो वस्तुएं जिनको जिनको हम अपनी आदत बना लेते हैं, जैसे धूम्रपान करना, शराब पीना, ठीक है, पान खाना, गुटखा खाना या कुछ गलत काम करना, सो लेट तक टीवी देखना, ये सब चीज़ें जो हैं ये हानिकारक विलासात्मक में आ जाती हैं। यानी कि इसकी हमें आवश्यकता नहीं है, लेकिन आदत पड़ चुकी है, इसलिए ये हमारी आवश्यकता बन चुकी है, जो हमारे लिए क्या हो रही है, हानि का काम कर रही है। ठीक है, इससे हमारे स्वास्थ्य पर भी प्रभाव पड़ता है, अगर हम इन चीज़ों का यूज़ करते हैं तो कार्यक्षमता पर भी बुरा प्रभाव पड़ता है। इसके अलावा हानि रहित ऐसी विलासात्मक वस्तुएं या ऐसी विलासात्मक आवश्यकताएं जिससे हमें हानि नहीं होती है और हमारी कार्यक्षमता पर भी कोई प्रभाव, प्रतिकूल प्रभाव नहीं पड़ता। जैसे कि आपके कोई भी आभूषण खरीद लिए, ठीक है, महंगे वस्त्र खरीद लिए, ठीक है, जैसे आभूषण खरीद लिए, महंगे वस्त्र खरीद लिए, ठीक है, महंगी महंगा टेलीविज़न ले लिया, आलीशान बंगला ले लिया, तो ये हमारे हानि नहीं पहुंचा रहे, ना हमारे स्वास्थ्य पर ना ही हमारे कार्यक्षमता पर। हाँ, इससे ये हानि रहित विलासात्मक आवश्यकता है। उसके अलावा आ जाता है आपके थर्ड, सुरक्षात्मक। सुरक्षात्मक आवश्यकताओं के अंदर वो आ जाता है जो हमारे भविष्य में हमें सुरक्षा प्रदान करती है। सुरक्षात्मक विलासात्मक आवश्यकताओं के अंदर जैसे कि आ, वो चीज़ें आती हैं जैसे आपने ज़मीन खरीद लिया, कीमती गहने खरीद ली, दुकान खरीद ली, वो किसके लिए खरीद ली? आपने भविष्य को, अपने भविष्य को सुरक्षित करने के लिए जो आपने ये चीज़ें खरीदी हैं विलासात्मक।
खेती लायक आपने कोई ज़मीन खरीदी, जैसे बैंक में आपने पैसा जमा कर दिया ताकि ये चीज़ें जो आपके आर्थिक संकट में आपके काम आए, आप इनको बेचकर धन कमा सकें, धन अर्जित कर सकें और अपनी मजबूरी निकाल सकें। सो ये सुरक्षात्मक विलासात्मक आवश्यकताओं में आती हैं, इनका भी कोई बुरा प्रभाव नहीं पड़ता, ये आपके भविष्य को सुरक्षित करता है, ठीक है। और वर्तमान वर्तमान में इनको पूरा करते हैं, जिन्हें हम वर्तमान में पूरा करने से व्यक्ति वर्तमान में तो आप वो कर ही रहे हैं जो कर रहे हैं, लेकिन सुरक्षा किसके लिए कर रहे हैं, आप अपने भविष्य के लिए कर रहे हैं। सो ये जो है ये नुकसानदायक नहीं होता, ये हानि नहीं पहुंचाता, ये सुरक्षात्मक होता है, ठीक है। अभी ये देखिए आवश्यकताएं जो थी, अगर हम इन तीनों वर्ग को ध्यान में रखें, इन तीनों वर्गों को हम देखें जिनको वर्गीकृत किया गया है, तो इसमें क्या होता है आपके सिंपल भाषा में क्या होता है आपके आवश्यकताएं जो होती हैं वो क्या होती हैं, किसी के लिए तो अनिवार्य बन जाती हैं, ठीक है, किसी व्यक्ति के लिए वो आरामदायक वस्तु हो सकती है, आवश्यकता हो सकती है, और किसी के लिए वो विलासितापूर्ण हो जाती है। जैसे कोई भी कोई भी कर्मचारी है, उसने अगर फ्रिज खरीदा तो वो क्या हो गई, उसके लिए विलासिता लग्जरियस चीज़ बन गई। और वो उसी तरह से अगर कोई दूध बेचने वाला है, कोई फल बेचने वाला है, उसने अगर फ्रिज खरीदा तो वो उसकी क्या है, उसकी अनिवार्य आवश्यकता है। ये डिफरेंस आप ध्यान रखिएगा। और इसी तरह से अगर कोई चिकित्सक है, उसने अगर कार खरीदी तो वो क्या हो गई, उसके लिए आवश्यकता हो गई, क्योंकि उसको अचानक से कभी भी इमीडिएटली जाना पड़ सकता है। और अगर कॉलेज व्याख्याता है कोई, अगर उसने कार खरीदी तो इट मीन्स वो उसके लिए क्या है, आरामदायक वस्तु है और विलासितापूर्ण वस्तु मानी जाएगी, ठीक है। सो ये होता है हर व्यक्ति के लिए हर वस्तु की, हर आवश्यकता की जो है वो अलग-अलग होती है। किसी के लिए वही चीज़ अनिवार्य है, किसी के लिए वही चीज़ विलासिता की है, किसी के लिए वही चीज़ क्या है, आवश्यक है, सुरक्षात्मक है, ठीक है। ये सब चीज़ें आप ध्यान रखिएगा। ओके, नेक्स्ट आता है हमारे आवश्यकताओं की विशेषताएं। विशेषताएं क्या क्या होती हैं इसके अंदर, सिंपल है, आवश्यकताएं असीमित होती है, बिल्कुल एक आवश्यकता पूरी होने के बाद दूसरी, दूसरी के बाद तीसरी, तीसरी के बाद चौथी, इस तरह से आवश्यकताएं आती रहती हैं। तो और आवश्यकताएं क्या हैं, सीम-, असीमित हैं, एक पूरी हो जाती है तो दूसरी, दूसरी के बाद तीसरी, ठीक है। सिंपल बात है, आवश्यकता को पूर्णतः संतुष्ट किया जा सकता है। अब आप कहेंगे आवश्यकता को पूर्णतः संतुष्ट कैसे किया जा सकता है, तो देखिए, जैसे हमें भूख लगी, हमें भूख लगी जब हमने खाना खाया, भोजन लिया, तो उस वक्त जो हमारी थी एक समय विशेष के लिए जो हमारी आवश्यकता थी वो पूरी हो गई, जिसने हमें संतुष्ट कर दिया। अगर हमारा पेट भरने के बाद हमें कोई भी बोले कि अभी खाना खा लो, खीर खा लो, मिठाई खा लो, तो हम कुछ नहीं खाएंगे, क्योंकि हमारी जो आवश्यकता थी भोजन, वो हमारी पूरी हो चुकी है, उससे हमें संतुष्टि मिल चुकी है। सो उस वक्त की जो आवश्यकता थी हमारी पूरी हो गई, तो आवश्यकता को पूर्णतः संतुष्ट किया जा सकता है।
ठीक है, नेक्स्ट आता है कुछ आवश्यकताएं एक दूसरे के पूरक होती हैं। कैसे होती हैं? जैसे कि आपको सिलाई करनी है, सिलाई करनी है तो इसके लिए ऐसा नहीं है कि आपके पास सिर्फ एक कपड़े की ही ज़रूरत होगी, कपड़े के साथ साथ आपको मशीन की ज़रूरत होगी, आपको थ्रेड की ज़रूरत होगी, ठीक है। तो आपको अगर आपकी मशीन इलेक्ट्रॉनिक है तो लाइट की भी ज़रूरत होगी, इलेक्ट्रिसिटी की ज़रूरत होगी, इलेक्ट्रॉनिक मशीन की ही ज़रूरत होगी। सो ये जो है वो एक दूसरे की पूरक है, मीन्स कि एक आवश्यकता एक दूसरे की पूरक होती है। आवश्यकताओं में आपस में प्रतियोगिता होती है, बिल्कुल होती है। प्रतियोगिता कैसे होती है? देखिए, हमारे लिए आवश्यकताएं जो होती हैं, कोई आवश्यकताएं ऐसी होती हैं जो प्रबल होती हैं, महत्वपूर्ण होती हैं, ठीक है। कुछ आवश्यकताएं ऐसी होती हैं जो कम प्रबल होती हैं और कम महत्वपूर्ण होती हैं। तो हम किसको पहले पूरा करेंगे? हम उन आवश्यकताओं को पहले पूरा करेंगे जो प्रबल है और महत्वपूर्ण है हमारे लिए, और जो कम प्रबल है, जिसकी कम आवश्यकता है, जो बाद में पूरी की जा सकती है, उनको बाद में करेंगे। तो इसीलिए क्या होती है, इनमें प्रतियोगिता होती है, कंपटीशन होता है। आवश्यकताओं में आपस में क्या होता है, कंपटीशन, ठीक है। कुछ आवश्यकताएं बार बार अनुभव होती हैं, जैसे कि सिंपल वही बात, जैसे भोजन आपने एक बार कर लिया, एक बार आपको संतुष्टि मिल गई, लेकिन कुछ देर के बाद, चार पाँच घंटे के बाद आपको फिर से उसकी आवश्यकता अनुभव होगी। नेक्स्ट आता है आवश्यकताओं की तीव्रता में भिन्नता होती है। सेम वही बात है, कोई आवश्यकता ऐसी होती है जो प्रबल होती है, कोई आवश्यकता ऐसी होती है जो कम प्रबल होती है। सो इस तरह से क्या होती है, भिन्नता होती है। मीन्स कि अगर आपको बच्चे की फ़ीस भरनी है और आपको साड़ी खरीदनी है, ठीक है, आपको अपने लिए साड़ी खरीदनी है, एक जगह पर आपको बच्चे की फ़ीस भरनी है, तो आपके लिए प्रेफरेंस क्या रहेगी? आपके लिए प्रेफरेंस रहेगी कि आपको बच्चे की फ़ीस पहले भरनी है और आपको अपनी साड़ी बाद में खरीदनी है। तो इस तरह से क्या किया जाता है, जो आवश्यकता है उसकी तीव्रता को देखा जाता है, ठीक है, कि कौन सी आवश्यकता है जो हमारे लिए ज़रूरी है, इम्पोर्टेंट है। कुछ आवश्यकताएं वैकल्पिक होती हैं। वैकल्पिक का मीन्स होता है ऐसी आवश्यकता जिसके अंदर आपके पास विकल्प हैं, जैसे आपको दिल्ली जाना है, ठीक है, जिसमें आपके पास विकल्प क्या है, आप ट्रेन से भी जा सकते हैं, आप बस से भी जा सकते हैं, आप आप उसके प्लेन से भी जा सकते हैं। सो आपके पास ऑप्शन है, आप खुद की टैक्सी से भी जा सकते हैं, खुद की गाड़ी से भी जा सकते हैं। सो ये सब जो चीज़ें होती हैं ये इसमें आता है कि आपकी आवश्यकता वैकल्पिक होती है, ठीक है। जैसे आपको भोजन भूख लगी है तो भूख लगी ऐसा नहीं है आपको रोटी ही खानी है, आप रोटी की जगह पर पूड़ी खा सकते हैं, राइस खा सकते हैं। सो इस तरह से विकल्प होते हैं। उसके अलावा वर्तमान आवश्यकताएं भविष्य की अपेक्षा अधिक महत्वपूर्ण होती है। बिल्कुल कह कहा जाता है ना कि वर्तमान को देखते हुए जिया जाए, वर्तमान की जो आवश्यकताएं उनको ध्यान में रखा जाए, भविष्य किसने देखा है, लेकिन ये सोच एक तरह से नेगेटिव होती है। तो भविष्य के लिए हम इकट्ठा करते हैं कि भविष्य में हम हम सुरक्षित रहें, लेकिन वर्तमान की आवश्यकताएं जो आज की हमारी ज़रूरत है, अगर हमें आज हमारा बिजली का बिल भरना है तो हम उसको ऐसा नहीं छोड़ सकते कि हम उसको दो साल बाद, तीन साल बाद, दस साल बाद भरेंगे। तो आप भी समझ सकते हैं कि वर्तमान की जो आवश्यकताएं हैं वो इम्पोर्टेंट होती हैं, भविष्य की अपेक्षा अधिक महत्वपूर्ण, क्योंकि आज की जो ज़रूरत है हमें उसे पहले पूरा करना ज़रूरी होता है।
नेक्स्ट आता है आवश्यकताएँ सामाजिक रीति रिवाज व फैशन से प्रभावित होती है। बिल्कुल समाज के रीति रिवाजों को जो भी आपके नियम है, पालन है, वही आपको मैंने बताया था। अगेन मृत्यु भोज करना ज़रूरी होता है, समाज के रीति रिवाज में आता है। शादी में भोज करना ज़रूरी होता है, बर्थडे पार्टी है, मेहमानों का आना है, उनका स्वागत करना, ये सब चीज़ें जो रीति रिवाज के अंदर आती हैं। फैशन फैशन जैसे जैसे चेंजेस होते जाते हैं, व्यक्ति की आवश्यकताएँ भी उसी तरह से बदलती रहती हैं और प्रभावित भी होती हैं। ज्ञान वृद्धि एवं वैज्ञानिक आविष्कारों से भी आवश्यकताओं में वृद्धि होती है, बिल्कुल होती है, क्योंकि जैसे जैसे ज्ञान में वृद्धि हो गई है, वैज्ञान वैज्ञानिक आविष्कार हो गए हैं। जैसे पहले जो था खाना बनाने के लिए चूल्हे पर का यूज़ किया जाता था, धीरे धीरे उपकरण आ गए हैं, आपके गैस चूल्हा आ गया है, सिलेंडर का यूज़ होने लग गया है। जैसे पहले सिलवट्टे पर मसाला पीसते थे, अभी मिक्सर आ गया है, ग्राइंडर आ गया। सो ये जो चीज़ें होती हैं, ये वैज्ञानिक आविष्कार और ज्ञान की वृद्धि के साथ साथ आवश्यकताओं में भी वृद्धि होती है, क्योंकि नई नई चीज़ें आती रहती है तो व्यक्ति को महसूस होने लगता है कि वो उसकी आवश्यकता बन चुकी है। आवश्यकताएँ विज्ञापन द्वारा प्रभावित होती हैं, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट होती हैं, क्योंकि जैसे जैसे ऐड हम देखते हैं, जिस जिस चीज़ की ज़्यादा ऐड आती है, जिसके बारे में हमें ज़्यादा नॉलेज होने लगती है, तो वो जो चीज़ होती है हमें उसकी आवश्यकता महसूस होने लग जाती है कि नहीं, ये नई चीज़ आई है, ये हमारी समय शक्ति बचा रही है, सो ये हमारे लिए यूज़फुल है, तो हम इसको क्यों ना यूज़ करें। सो आवश्यकताएँ उसके साथ साथ क्या होती हैं, प्रभावित होती हैं। आवश्यकताएँ आदत में बदल जाती हैं, बिल्कुल धीरे धीरे क्या होती हैं, जिन चीज़ों का हम यूज़ करते हैं अगर वो चीज़ें हमारे आदत में आ जाएं तो वो आवश्यकताएं बन जाती हैं, और आवश्यकताएं जो होती हैं वो आदत में बदल जाती हैं, क्योंकि उन चीज़ों की फिर हमें क्या होने लग जाती है, आदत होने लग जाती है। एक आवश्यकता में अनेक आवश्यकताएं निहित होती है, बिल्कुल एक चीज़ आवश्यकता पूरी हुई तो उसके अंदर दूसरी भी होती है। जैसे हमने बच्चे का एडमिशन करवाया किसी स्कूल में, अब जैसे ही हम बच्चे का स्कूल में एडमिशन करवाएंगे तो उसके साथ साथ क्या होगा, उसकी यूनिफॉर्म खरीदनी पड़ेगी, उसके लिए बैग, उसके लिए बुक्स, ये सब चीज़ें खरीदनी पड़ेगी। सो एक आवश्यकता के अंदर ही अनेक आवश्यकताएं निहित होती हैं, इसका मतलब ये है, ठीक है। उसके अलावा देखिए आवश्यकताएं परिवर्तनशील होती हैं। परिवर्तनशील कैसे होती हैं आवश्यकताएं, इसके अंदर आ जाता है आपके जैसे सामाजिक, आर्थिक और राजनैतिक, धार्मिक परिस्थितियों में जैसे जैसे चेंजेस आते रहते हैं, ठीक है। सामाजिक स्थिति बदली, क्योंकि मानवीय जो आवश्यकताएं हैं हमेशा सेम नहीं रहती, ये हमें भी पता है। समाज में जैसे जैसे चेंजेस आते हैं, राजनैतिक चेंजेस आते हैं, धार्मिक या आर्थिक चेंजेस आते हैं, वैसे वैसे या फिर परिस्थितियां चेंज होती है, वैसे वैसे व्यक्ति की आवश्यकताएं भी क्या होती है, बदल जाती हैं, क्योंकि व्यक्ति को समाज के अनुरूप अपने आप को ढालना पड़ता है, समाज में अपना एक स्थान बनाना पड़ता है। तो धीरे धीरे उसको क्या करना पड़ता है, अपनी आवश्यकताओं को भी बदलाव लाना पड़ता है। जैसे जैसे परिवार बढ़ता है वैसे वैसे व्यक्ति की आवश्यकताएं भी बड़ी बढ़ जाती हैं। जैसे जब बच्चा छोटा होता है उस वक्त उसकी आवश्यकताएं <clears throat> कुछ और होती हैं, सॉरी, जैसे जैसे वो बड़ा होता है उसकी आवश्यकताएं कुछ और होने लग जाती हैं, जैसे स्कूल भेजना है, बड़े होने के बाद शादी करना है। सो ये सब चीज़ें हैं, इसलिए आवश्यकताएं जो हैं वो परिवर्तनशील होती हैं। <clears throat> सो स्टूडेंट्स, ये था हमारा आज का टॉपिक पारिवारिक आवश्यकताएं। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा हो लाइक share subscribe करना नहीं भूलिएगा। आई होप आपको ये एग्जाम में हेल्प करेगा। So thank you so much for watching my video. बने रहिए मेरे साथ, पढ़ते रहिए। God bless you all, bye.